कैसे बच्चों, ऑल फाइन? चलो तो हम पढ़ रहे हैं relative velocity बेटा। relative velocity में आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे RAIN MAN की प्रॉब्लम, है ना। RAIN MAN की प्रॉब्लम कह लो या फिर आपको इसको कहते हैं वुमन अम्ब्रेला प्रॉब्लम भी कहते हैं। वुमन अम्ब्रेला प्रॉब्लम मतलब कि छाता को किस तरह से पकड़ना है जब क्या हो रहा है, बारिश आ रही हो ना, रेन आ रही हो, राइट। तो इस तरह की प्रॉब्लम है बेटा। आ, हमारी अप्रोच बिल्कुल सिंपल रहेगी आज की क्लास में। मुझे पूरा यकीन है कि हर बच्चे को समझ में आएगा, है ना। बिल्कुल सिंपल भाषा में बात करेंगे, बिल्कुल उस हिसाब से समझेंगे इसको कि एक ही मेथड रहेगा और भाषा एकदम आसानी से समझ में आने वाली भाषा रहेगी, ठीक है बेटा। हाँ तो लेकिन आ, अच्छा उससे पहले मैं ये सोच रहा था कि हमने शायद हमने लास्ट क्लास में जो रेन रिवर बोट की जो प्रॉब्लम हमने डिस्कस की थी, उस क्लास में हमने एक बात की थी कि भाई पाँच से छः परसेंट बच्चे ना, कितने, फाइव टू सिक्स परसेंट बच्चे ही नीट या JEE का जो आई I T JEE advance का एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई कर पाएंगे, राइट। ये हमने एक रफ फिगर होता है बेटा, जो कि क्या होता है, मतलब एक काफ़ी टाइम से चला आ रहा है, रफ फिगर है, इतने ही परसेंट बच्चे कर पाते हैं। लेकिन अब इसमें कुछ बच्चों को शायद ये वहम हो सकता है कि सर मैं तो पाँच, मेरी क्लास के जो टॉप फाइव या सिक्स परसेंट स्टूडेंट्स हैं उनमें आता नहीं हूँ, तो मेरा तो बहुत मुश्किल काम है सिलेक्शन होना ना। बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी बच्चा जो कंसिस्टेंटली हार्ड वर्क करेगा, कंसिस्टेंटली मेहनत करेगा ना, कंसिस्टेंटली पढ़ाई करता रहेगा, चीज़ों को लर्न करता रहेगा, प्रैक्टिस करता रहेगा, वो बच्चा क्वालिफाई कर जाएगा। चाहे उसके लास्ट एग्जाम में, मतलब आपके जो टेंथ के एग्जाम है, चाहे उसमें सेवेंटी एटी परसेंट मार्क्स क्यों नहीं आए उसके, लेकिन अगर अभी उसने ठान लिया तो कर जाएगा बेटा। ये नॉइज जो क्रिया होती है ना आपके आसपास में, अरे उसके मेरे भैया के नाइन्टी एट परसेंट आए तो वो नीट क्वालिफाई नहीं कर पाए, है ना, अरे शर्मा जी के लड़के के तो नाइन्टी फाइव परसेंट आने के बाद में भी वो I I T JEE qualify नहीं कर पाए। बेटा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये सब नॉइज़ पे आप जो आपके आसपास में जो नॉइज़ होती है, घर परिवार में होती है, स्कूल में होती है, फ्रेंड सर्कल में होती है, उस पर ध्यान नहीं देना है, राइट। आपको सिर्फ अपना काम करते रहना है बेटा, और वो अगर आप काम करते रहते हो तो आप बिल्कुल सफलता आपके पास में आएगी, बिल्कुल सफलता आपको मिलने मिलने वाली है, सक्सेस आपके पास में होगी। बिकॉज जो मैं मानता हूँ वो ये मानता हूँ कि हर बच्चा जो है वो बॉर्न जीनियस होता है। क्या होता है हर बच्चा? आप भी जीनियस हैं, you are a born genius बेटा। हर बच्चा बॉर्न जीनियस है, ऐसा नहीं कि बच्चा कोई कमज़ोर होता है, ऐसा कुछ नहीं होता बेटा। हर बच्चा बॉर्न जीनियस होता है। और अगर बस फ़र्क क्या होता है कि जो बच्चे अच्छा स्कोर करते हैं उन्होंने अब तक काफ़ी मेहनत की है और वहाँ तक पहुँचे हैं, हर दिन मेहनत करके वहाँ तक पहुँचे हैं। तो अगर आप भी मेहनत करना शुरू करते हो और आप भी कंसिस्टेंट हार्ड वर्क करते हो तो आप भी वहाँ पहुँच सकते हो बेटा। हमारा जो हिस्ट्री है भरा पड़ा है इन सब एग्जाम्पल से। देखो ये महाकवि कालिदास है ना, संस्कृत के उच्चतम श्रेणी के कवि हैं, मतलब इनसे बेटर आज तक शायद संस्कृत में कोई, मतलब बहुत कम लोग हुए हैं जो इस तरह के कवि हुए हैं ना, हाँ संस्कृत के विद्वान हुए हैं बेटा। तो ये कहते हैं कि ये भी पहले डम्ब थे, इनके बारे में तो इस तरह के लीजेंड्स हैं। कैसे कि जिस ब्रांच पे ये बैठे थे उसी को जो ट्रंक के साइड से कट कर रहे थे, है ना। तो मतलब ऑब्वियसली ऐसे गिरने वाला है आदमी। तो वहाँ से पता चला कि वहाँ से दो कुछ दो तीन पंडितों को ग्रुप जा रहा था, जिन्होंने देखा और इन्होंने देखा यार ये तो बिल्कुल मूर्ख प्राणी है, डम्ब प्राणी है। तो उनको लगा कि यार इस बंदे से, इस बंदे से क्या कर सकते हैं, उनका जो अपमान हुआ था एक प्रिंसेस से, वो उसका बदला ले सकते हैं, वो कहा जाता है ऐसा इनके बारे में। तो इन्होंने, उन्होंने क्या किया, इनको एक बार उठाया, नहलाया धुलाया, अपना गुरु बनाया और उस प्रिंसेस के पास में ले गए कि प्रिंसेस ये हमारा गुरु है और ये आपसे विद्वान मतलब बातें करेंगे और आपके क्वेश्चंस का आंसर करेंगे, राइट। क्योंकि आप प्रिंसेस ने कह रखे थे कि जो भी उनके क्वेश्चंस का आंसर करेगा उनसे वो शादी कर लेंगे, राइट। तो इन्होंने को बिल्कुल इनको बताया, लेकिन इनके पास में क्या है आज की ये कुछ मौन व्रत पर है ना, ये बोलेंगे नहीं, ये केवल जेस्चर्स में बात करेंगे। तो इन्होंने राजकुमारी जो प्रिंसेस थी उन्होंने कुछ जेस्चर किए, इन्होंने भी कुछ जेस्चर्स कैसे उनका जवाब दिया। और जो पंडितों का ग्रुप था उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसको आपको मतलब उस हिसाब से आंसर कर दिया कि राजकुमारी क्या हुआ, संतुष्ट हो गई कि हाँ ही इज़ वेरी मतलब विद्वान काइंड ऑफ पर्सन, राइट। तो अब क्या होता है कि राजकुमारी जैसे उनकी शादी हो गई, शादी होते ही पता चल जाता है कि यार ये तो बिल्कुल डम्ब मूर्ख प्राणी से शादी हो गई उसकी, राइट। तो अब क्या हुआ कि उसने इनको घर से निकाल दिया बाहर कि जब तक मेरे बराबर तुम विद्वान ना हो जाओ इस घर में एंट्री मत करना। अपने महल में एंट्री से नहीं दी उन्होंने, बाहर फेंक दिया इनको, बाहर फेंकवा दिया। इनको बड़ा अपमान फील हुआ, बड़ा अपमान फील हुआ तो इनको लगा कि मेरी ज़िंदगी का कोई मायने नहीं है, तो इन्होंने सुसाइड करने के लिए चल पड़े ये नदी पर। बेटा वहाँ पर इनकी नज़र पड़ती है कि कुछ औरतें कपड़े धो रही हैं और वहाँ पर सिल जो रॉक्स हैं वो कुछ जिन पर कपड़े धोए जा रहे हैं उनमें वो स्मूथ हो गई है। इनके माइंड में एक स्ट्राइक बात, बात स्ट्राइक करती है ना। दूसरी जो सिल रॉक्स थी वो कैसी थी, वो रफ पड़ी थी, लेकिन वो स्मूथ हो गई है। तो उन्होंने देखा कि जब ये रॉक्स कपड़े से स्मूथ हो सकती है, अगर इनमें भी मतलब कुछ इस तरह का हो सकता है। इनके दिमाग में जो बात स्ट्राइक की वो थी कि तो मेरे जो बुद्धि है, मैं ये मूर्खता का जो टैग मुझ पर लगा दिया गया है, जो डम्ब का टैग लगा दिया गया है, इसको मैं क्यों नहीं उतार के फेंक सकता। मैं भी मेहनत करूँगा, काम करता हूँ, पढ़ाई करता हूँ। तो इन्होंने बेटा प्रैक्टिस शुरू की, जाके गुरु के पास में, पंडितों के पास में जाके वहाँ से सीखना स्टार्ट किया, लर्न किया और ये संस्कृत के बड़े विद्वान के रूप में फेमस हुए, अपने टाइम के जो महाकवि कहलाए। और इनके बराबर कहते हैं कि इनकी जो रचनाएं हैं उनके बराबर आज तक संस्कृत में किसी कोई नहीं लिख पाया। तो ये कहानी, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पे अर्श से फर्श से, सॉरी फर्श से अर्श तक पहुँचे हैं बेटा। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो अगर हमें भी ये देखो, ये, ये भी एक एग्जाम्पल नेचर के साथ, नेचर का दिया हुआ एग्जाम्पल है। पानी बड़े बड़े पत्थरों को काट देता है, जब लगातार बहता है पानी हजारों कुछ वर्षों तक, हजारों वर्षों तक बहता है, तो देखो पहाड़ को काट दिया पानी है।
ना। तो यानी कि ये ये आपने देखा, ये सिल पर रस्सी के निशान बने हुए हैं। आपने कहावत सुनी होगी ना, कौन सी? करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर पड़त निशान। यानी अभ्यास करते करते जड़मत, जड़मत मतलब जो मूर्ख प्राणी होता है वो भी क्या हो जाता है, सुजान, सुजान मतलब विद्वान हो जाता है, राइट। तो मतलब और रस्सी बार बार आने से पत्थर जैसे, एक सॉफ्ट रस्सी पत्थर जैसे जो इतना हार्ड होता है उसको भी, उस पर भी निशान छोड़ देती है बेटा। तो ये सब नॉइज पर ध्यान नहीं देना है हमें, नॉइज कि तुम्हारा कैसे होगा, इसका नहीं हो पाया, तुम क्या, तुम तो उससे कम मार्क्स लेके आए थे, ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा। यू आर बॉर्न जीनियस। और यकीन करो अगर आपने कंसिस्टेंटली हार्ड वर्क किया, मेहनत की, डेली करनी है, ऐसा नहीं करना है कि एक दिन दस घंटे पढ़ लेंगे और दूसरे दिन दो घंटे पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे ना, ऐसा नहीं करना है बेटा। इफेक्ट आता है वो टाइम लगता है उसको इफेक्ट को आने में, राइट। तो डेली पढ़ना है और डेली काम करना है बेटा। यही मेरा आज का समझने वाली बात है जो मैं आपसे कन्वे करना चाह रहा था। तो आपको डेली काम करना है, ये नहीं सोचना है कि मैं नहीं कर पाऊँगा, ये बिल्कुल भी दिमाग में नहीं आनी चाहिए। Consistent hard work pay job बेटा, बहुत अच्छा पे ऑफ करता है। तो बेटा चलो शुरू करते हैं अब। और RAIN MAN की प्रॉब्लम, RAIN MAN की प्रॉब्लम, अच्छा इसको शुरू करने के लिए क्या करें हम, चलो आसान है, आराम से अच्छी सिंपल भाषा में पढ़ते हैं इसको। तो अपने जो दोस्त चंदू को बुलाते हैं जो हमें physics में समझने में हेल्प करता है ना। लास्ट हमने देखा ना रिवर बोट की जो प्रॉब्लम थी उसमें हमने उनकी हेल्प ली थी, उन्होंने हमें समझने में हेल्प की थी, है ना। हाँ, तो वापस बुलाते हैं आज। तो क्या हुआ बेटा कि चंदू और चंदू ने अपने एक दोस्त को बुलाया, है ना, किसको, अपने एक दोस्त को बुलाया, और वो लोग अपनी फैमिली के साथ में कोई फंक्शन अटेंड करने जा रहे थे, राइट। फंक्शन, उससे पहले हम क्या करेंगे, RAIN MAN के प्रॉब्लम को जानने से पहले थोड़ा सा relative velocity का कॉन्सेप्ट एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं, है ना, relative velocity का। तो चंदू ने अपने दोस्त को बुलाया और दोनों कहाँ चल दिए, दोनों एक फैम-, फैमिली फंक्शन में जा रहे थे अपने फैमिली के साथ में ना। ओके, तो देखो क्या हुआ कि ये आपका चंदू का दोस्त का नाम क्या था, चंदू के दोस्त का नाम है भोलू। क्या नाम है, भोलू है, हाँ वेरी गुड। और ये उनके गाड़ी में जा रहे हैं। देखो ये वाली जो गाड़ी है इसमें आपका भोलू बैठा हुआ है, और ये वाली जो गाड़ी है ये आपकी चंदू की गाड़ी है बेटा। तो अब क्या हुआ कि मान लो ये आपकी ए है, इस गाड़ी का नाम, इसका नाम बी है। तो भोलू की गाड़ी का नाम बी और चंदू की गाड़ी का नाम ए, राइट। अब क्या हुआ कि चंदू, हमने देखा कि अगर मान लो हम यहाँ पर हैं, हम यहाँ पर खड़े हुए हैं और हमने यहाँ से ऑब्जर्व किया कि भाई चंदू की जो गाड़ी है इसकी स्पीड है आपकी, हम यहाँ पर हैं, राइट। तो हम चंदू की जो गाड़ी है इसकी स्पीड हमारे पास में आ रही है वी ए, ये आ रही है 80 किलोमीटर per hour, right. भोलू की जो गाड़ी की स्पीड आ रही है वी बी मान लेते हैं इसको, राइट, ये आ रही है आपकी 60 किलोमीटर्स पर आवर, राइट। अब क्या किया, चंदू ने कहा भोलू को फ़ोन करके कि भाई बताओ मेरी गाड़ी की, हमारी गाड़ी की स्पीड क्या है। भोलू के पास में क्या था, उसके पास में एक क्या था, स्पीडोमीटर, जिससे हम स्पीड मेजर कर सकते हैं, राइट। पुलिस वालों के पास में होता है ना, देखा होगा आपने, वही स्पीडोमीटर बेटा। तो उसने जब स्पीड मेजर की तो बताओ मुझे कि आपके चंदू की गाड़ी की जो स्पीड है वो कितनी आई, कुछ आइडिया, एनी रफ आइडिया? हाँ बिल्कुल सही बात है सर, वो आ गई 80 माइनस 60, ये आएगी क्या? हाँ बिल्कुल सही बात है बेटा, ये आ रही है 20 किलोमीटर पर आवर। अब भोलू ने बताया कि भाई आपकी गाड़ी की स्पीड तो 20 किलोमीटर पर आवर आ रही है। तो चंदू ने कहा नहीं, हम, चंदू ने क्या किया, अपना स्पीडोमीटर देखा गाड़ी में, तो उसने कहा कि नहीं हम तो 80 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चल रहे हैं। तो क्या हुआ बेटा, क्या समझ में आ रहा है हमें कि हमने चंदू ने, जो भोलू ने चंदू की गाड़ी की स्पीड निकाली वो कैसे निकाली, इसके रिस्पेक्ट में निकाली, अपने रिस्पेक्ट में निकाल रही, क्योंकि वो भी तो किससे जा रहा है, 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से आ रहा है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर हमें चंदू की गाड़ी की स्पीड निकालनी है किसके रिस्पेक्ट में, भोलू के रिस्पेक्ट में, तो वो भोलू की जो भी कुछ स्पीड है भोलू की गाड़ी की, वो स्पीड उसमें से कम हो जाएगी, है ना। यानी कि जो हमारा वी ए बी आएगा इस केस में, velocity of A with respect to B, ये कैसे आएगा, V A minus V B, right. ये समझ में आ रहा है? बिल्कुल सिंपल सी बात है बेटा, समझने वाली बात है। अगर मान लो अब इसकी स्पीड 60 हो जाए, किसकी, चंदू की गाड़ी की, और ये 80 हो जाए, राइट, तो क्या होगा, क्या होगा, 60 माइनस 80, अगर भोलू मेजर करता है वापस तो क्या आएगा, 60 माइनस 80, यानी क्या आएगी स्पीड, माइनस ट्वेंटी आ जाएगी। माइनस ट्वेंटी का मतलब क्या हो गया, माइनस ट्वेंटी का मतलब ये हो गया कि ये गाड़ी अब इधर की बजाय, जैसे ये इस डायरेक्शन में जा रही थी ना, ये भी इस डायरेक्शन में जा रही है, अब इधर के बजाय वापस नज़दीक आ रही है ना, पहले डिस्टेंस बन रही थी दोनों के बीच में, अब डिस्टेंस कम हो रही है, राइट। अब क्या काम करें, मान लो अब ये चंदू ने कहा कि नहीं हम तो तेज़ चलेंगे भाई, वापस चले गए, तो ये डेस्टिनेशन से आगे निकल गए। अब ये वापस भोलू ने बताया कि भाई आप तो बहुत आगे निकल गए हो, तो वापस आ रहे हैं वापस। तो अब क्या हुआ कि ये डायरेक्शन अब इनके वापस आते टाइम डायरेक्शन ये है, है ना, यहाँ पर देख लेते चलो इसको। अब डायरेक्शन क्या होगी भाई, वी बी की जो डायरेक्शन, वी ए की जो डायरेक्शन होगी वो ये होगी, राइट, और वी बी की जो डायरेक्शन है वो बेटा ये हो गई, हमने ये डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया था। कौन से डायरेक्शन को? देखो ये डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव लिया है, पॉजिटिव, और ये जो डायरेक्शन हो गई ये हमने नेगेटिव लिया है, राइट। तो अब ये कह रहा है कि चंदू ने देखा कि हमने कि चंदू की गाड़ी की स्पीड अब इस साइड में 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है और भोलू की गाड़ी की इस साइड में है, राइट। तो क्या हो गया, अब भोलू ने जो स्पीड मेजर की बेटा, ये स्पीड क्या क्या आई, ये वाली चंदू की स्पीड वी ए, और वी ए इस डायरेक्शन में है तो माइनस एट्टी हो गई। भोलू की इस डायरेक्शन में है, माइनस भोलू की स्पीड कर देंगे हम ना, हाँ अगर स्पीडोमीटर दिखाएगा तो स्पीडोमीटर जो स्पीड दिखाएगा वो निकाल रहे हैं बेटा माइनस एटी, यानी अब जो स्पीड आ रही है वो आ रही है स्पीडोमीटर में minus one six one sixty kilometre per hour. That means कि जब दोनों गाड़ी एक ही डायरेक्शन में चल रही है तो स्पीड निकालने के लिए उनकी स्पीड का डिफरेंस हो जाता है ना, रिलेटिव स्पीड एक की दूसरे के रिस्पेक्ट में, यानी कि चंदू की स्पीड भोलू के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो क्या होगा कि दोनों का भोलू की स्पीड का माइनस कर देंगे बेटा, है ना, उसकी वेलोसिटी को माइनस कर देंगे। वी बी को हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया। अब अगर दोनों क्या कर रही हैं, पास में आ रही हैं दोनों गाड़ी ना, तो भी हम क्या करेंगे, वी बी को माइनस करेंगे अगर बी के रिस्पेक्ट में ही वी एक ही वेलोसिटी निकाल रहे हैं तो, राइट। तो सिंपल जो प्रिंसिपल बन रहा है हमारे पास में वो ये है कि relative velocity, ए की जो relative velocity है बी के रिस्पेक्ट में निकालेंगे तो हम बी की वेलोसिटी को ए की वेलोसिटी में से माइनस कर देंगे बेटा। अब ये हमारे पास में एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग बन गई, राइट। लेकिन सर हमने जो उसमें किया था तो उसमें तो प्लस किया था, किसमें, river boat problem में, है ना। river boat problem में क्या किया था हमने, प्लस किया था ना, ध्यान है कि भूल गए? हाँ चलो ओके, इसको नहीं करते हैं। अब river boat problem में हमने इसको प्लस किया था, अभी हम कह रहे हैं कि भाई वी ए बी आपका कैसे आया, V A minus V B, right. ये हमारा रिलेशनशिप आ रहा है। और उसमें हमने किया था आपका, तो अंतर समझो बेटा, उसमें क्या किया था हमने, वो एग्जाम, वो ध्यान है एग्जाम्पल कि चंदू किस पे था, शिप पर था ना, तो हमने चंदू की स्पीड निकाली थी V boy with respect to ground, velocity निकाली थी ना, वेलोसिटी हमने कैलकुलेट की थी। तो हमने क्या किया था, velocity of boy plus velocity of ship, ऐसे कर दिया था। लेकिन ये बेटा क्या हुआ था कि जो बॉय था यानी चंदू था वो शिप पर था और शिप से शिप पर दौड़ रहा था ना, शिप के रिस्पेक्ट में है। ये वाली वेलोसिटी किसके रिस्पेक्ट में है, ये आपकी रिलेटिव टू शिप है, रिलेटिव टू शिप, राइट। तो इसलिए हमने इसमें ऐड की थी। यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम रिलेटिव टू, और हम जो वेलोसिटी यहाँ पे निकाल रहे थे ये कौन सी वेलोसिटी है, relative to, relative to ground, ठीक है, ग्राउंड के रिस्पेक्ट वाली वेलोसिटी निकाल रहे हैं। यहाँ पर जो वी और वी बी है, ये ऑलरेडी दोनों वेलोसिटी आपकी रिलेटिव टू ग्राउंड है, है ना। हमने देखा था ना, हमने बाहर से स्पीडोमीटर लिया था रिलेटिव टू ग्राउंड। वैसे भी जो गाड़ी का जो स्पीडोमीटर होता है, कार का जो स्पीडोमीटर होता है, वो जो वेलोसिटी बताता है ना, स्पीड बताता है आपकी, वो किसके रिस्पेक्ट में बताता है? आपके ग्राउंड के रिस्पेक्ट में बताता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम एक, अगर हम दूसरे के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में relative velocity नहीं निकाल रहे हैं, तो तो होगा बेटा माइनस। इतनी सिंपल सी बात ध्यान रखो, ज़्यादा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और अगर हम ग्राउंड के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, जबकि एक बॉडी दूसरे पर हो, है ना, दूसरे पर हो, तो हम क्या करेंगे, relative velocity निकालेंगे उसकी ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, तो हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे बेटा। तो ये वाला जो केस बनता है हमारा, ये वाला हमारा है रिवर बोट का केस, और ये वाला जो हमारा बनता है, ये कॉन्सेप्ट आता है हमारा RAIN MAN में। किस में आता है? इससे हम सोल्व करेंगे RAIN MAN की प्रॉब्लम बेटा। किसकी बताओ? RAIN MAN की प्रॉब्लम, राइट, ओके गुड। तो अब चलो आगे चलते हैं। हमारा जो question बनता है, किस तरह के question बनते हैं बेटा बताओ? इसमें बनते हैं कि भाई रेन जो आ रही है, है ना, सपोज ये आपकी रेन आ रही है, ओके, रेन कहाँ से आएगी बेटा? बादलों से आएगी ना। चलो बादल बना लेते हैं यहाँ पर। तो ये रेन आ रही है, ये आपके बादल हैं, तो ये आपके क्लाउड्स हो गए, और क्लाउड से रेन कैसे आती है बेटा? अगर हवा नहीं हो तो, अगर विंड नहीं ब्लो नहीं हो रही है तो आपकी वर्टिकली डाउनवर्ड आती है, राइट। कैसे आती है? Vertically downward. अब अगर हमें सपोज क्या दिया जाए, अगर हमें बताया जाए कि भाई आपको अम्ब्रेला पकड़ना है, तो बेटा कैसे पकड़ेंगे अम्ब्रेला? ये हमारे पास अम्ब्रेला आ गया। तो अम्ब्रेला पकड़ने के लिए हम इसको वर्टिकली इसी हिसाब से पकड़ेंगे ना, सो that कि हमारा क्या हो, हम रेन को रोक सकें, राइट, ये होगा। अगर मान लो हमारे पास में क्या हो बेटा, रेन की अगर मान लो हवा बह रही हो, राइट, हवा क्या हो रही हो, विंड ब्लो कर रही हो, तो हमारे पास में सपोज विंड ऐसे ब्लो कर रही है इस डायरेक्शन में ना, ठीक है, ऐसे ब्लो कर रही है, क्या है ये? विंड वेलोसिटी की डायरेक्शन है ये, ये वाली। तो क्या होगा, आपकी जो रेन आएगी, रेन वो ऐसे आएगी, किस डायरेक्शन में आएगी बेटा? वो आपकी ऐसे चलेंगी, डायरेक्शन समझ में आ रही है? क्या करेगी रेन की वेलोसिटी को, रेन की जो बूंद ऐसे गिर रही है, ऐसे गिर रही है ना, जो विंड है वो उसको कैसे लेके जाएगी, ऐसे लेके जाएगी, राइट। तो इस तरह से रेन चलेगी बेटा, राइट। तो अब अम्ब्रेला कैसे पकड़ेंगे बेटा, बताओ मुझे। अब अम्ब्रेला अगर हमें पकड़ना होगा तो अम्ब्रेला हमारा इस तरीके से पकड़ेंगे, ये हमारा अम्ब्रेला पकड़ गया, इसके परपेंडिकुलर पकड़ेंगे, राइट। अगर विंड की जो डायरेक्शन है, विंड अगर मान लो आपकी ऐसे ब्लो कर रही है, इस डायरेक्शन में ब्लो कर रही है, तो कैसे होगा बेटा, इस तरह से रेन आएगी। फिर हम रेन को कैसे, कौन से कलर से ले रहे हैं, हम रेन को ये वाले कलर से ले रहे हैं। अब अम्ब्रेला कैसे पकड़ेंगे बेटा बताओ, अम्ब्रेला का डायरेक्शन चेंज हो जाएगी ना, हाँ ऐसे रहेगी सर, इसके परपेंडिकुलर। तो अब हमें समझ में आ गया, जब अगर वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में रेन आ रही हो, मतलब विंड वेलोसिटी कुछ भी नहीं हो, तो आपकी अम्ब्रेला कैसे पकड़ेंगे, बिल्कुल सीधी ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में, है ना। हाँ, अगर मान लो विंड की वेलोसिटी ये हो, ये डायरेक्शन हो, तो विंड क्या होगी भाई, रेन भी आपकी इस तरह से आएगी, राइट। रेन ऐसे आ रही थी, विंड ने उसको ऐसे पुश किया तो वो इस डायरेक्शन में आ गई, राइट। तो हम अम्ब्रेला कैसे पकड़ेंगे, अम्ब्रेला इस तरीके से पकड़ेंगे बेटा। अब ऐसे नहीं होगी अम्ब्रेला, अम्ब्रेला ऐसे होगी, राइट। अगर मान लो रेन कैसे आ रही है, विंड की डायरेक्शन इस तरह से, ये वाली नहीं है, इस मान लो ये वाली वेस्ट की डायरेक्शन है, तो आपके रेन कैसे हो जाएगी, रेन ऐसे आ रही है, विंड ऐसे इसको पुश करेगी तो आपके इस डायरेक्शन में आने लगे रेन। तो अम्ब्रेला कैसे पकड़ेंगे रेन को रोकने के लिए बेटा, अब डायरेक्शन यहाँ से हमारी अम्ब्रेला की डायरेक्शन ये हो गई, ये हो गई ना, हाँ ये वाली डायरेक्शन हो जाएगी। तो हमें अम्ब्रेला पकड़ने आ गया कि रेन के, बिल्कुल सर ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात है बच्चों की, है ना। हाँ बेटा ठीक है, बिल्कुल बच्चों की बातें हैं, लेकिन हमें एक बार रिवाइज कर लेते हैं तो, क्योंकि question जो पूछते हैं वो भी इसी तरह के बेसिक पे ही question पूछते हैं, question बहुत हाई फाई नहीं होते, बस हमें उनको समझना होता है, राइट। तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा रिवाइज कर रहे हैं। तो ये हमें समझ में आ गया। अब हम देखते हैं कि अब क्या हुआ, अब हमारे पास में चलो इसको चेंज कर लेते हैं बेटा, हाँ ठीक है, ओके। तो अब क्या हुआ कि हमारे पास में जो हमारा दोस्त है, जो हमें फिजिक्स समझने में हेल्प कर रहा है, चंदू, है ना, वो कहाँ जा रहा है, वो कहीं मार्केट जा रहा है। तो उसको क्या हो गई, बारिश शुरू हो गई, बारिश शुरू हो गई। तो उसके पास में क्या था, अम्ब्रेला था बेटा, क्या था, अम्ब्रेला था। और अम्ब्रेला उसने देखा कि बारिश कैसे आ रही है, बारिश तो वर्टिकल आ रही है, कैसे आ रही है, ऐसे। बारिश कैसे आ रही है, वर्टिकल आ रही है। तो उसने अम्ब्रेला कैसे पकड़ेगा बेटा, अम्ब्रेला आपका वर्टिकल डायरेक्शन में पकड़ेगा। कैसे, अभी समझा था ना, हाँ ये रहा उसका। अब चंदू को लगा कि यार चलो थोड़ा सा लेट हो रहा है, अम्ब्रेला तो मेरे पास में है ही, तो चलो दौड़ के घर पहुंच जाते हैं। तो उसने दौड़ना शुरू कर दिया बेटा। जैसे ही उसने दौड़ना शुरू किया ऐसे अम्ब्रेला पकड़ के, तो क्या हुआ, बारिश आपकी उसके जो पैर हैं उनको भिगो रही है। फिर उसने थोड़ा सा और सोचा कि मैं जल्दी चलता हूँ ना, कम भीगूंगा, तो बारिश ऊपर तक भिगोने लग गई, अब उसको यहाँ तक भिगोने लग गई अम्ब्रेला, है ना। तो अब उसको समझ में नहीं आ रहा कि अम्ब्रेला पकड़ा हुआ है और बारिश मुझे भिगो रही है, मैं तो केवल क्या कर रहा हूँ, थोड़ा जल्दी जाने की कोशिश कर रहा हूँ, मतलब कुछ उसने स्पीड पकड़ ली, राइट। तो जितनी जितनी स्पीड पकड़ता बारिश उसको उतना ही ज़्यादा भिगोती बेटा। तो चंदू को समझ में नहीं आया कि ये क्या हो रहा है। अब उसने अम्ब्रेला को क्या किया, अम्ब्रेला को उसने ऐसे कर लिया, है ना, ऐसे किया जैसे ही, तो उसने बारिश ने क्या किया, बारिश अब यहाँ की बारिश रुक गई, नीचे की बारिश पैरों को भिगो रही है थोड़ा सा, राइट। तो ऐसे करके चंदू फिर घर पहुँच गया। अब चंदू ने सोचा कि ये यार हुआ क्या है, ये एग्जैक्टली क्या हो रहा है, है ना, क्योंकि चंदू के दिमाग में तो थोड़ी खलबली मच चुकी है अब। तो उसने सोचा कि भाई देखो क्या है कि चलो एक बार सोचते हैं इसके ऊपर ना। तो उसने देखा कि भाई बारिश तो ऐसे आ रही थी, बारिश ऐसे आ रही थी और मैं इस तरीके से जा रहा था, इस डायरेक्शन में जा रहा था। कौन से डायरेक्शन में जा रहा था, इस डायरेक्शन में जा रहा है चंदू, तो इस डायरेक्शन में उसने वेलोसिटी पकड़ी है ना, राइट, कुछ स्पीड पकड़ ली। और बारिश उसको कैसे भिगो रही है, बारिश उसको भिगो रही है, कौन से डायरेक्शन से आती हुई लग रही है बारिश, बारिश उसको इस डायरेक्शन से आती हुई लग रही है। ये डायरेक्शन समझ में आ रही है बेटा? हाँ। तो अब क्या हुआ है, अब चंदू ने देखा कि यार कुछ इस तरह का हुआ है कि बारिश मुझे इस तरह अरे आती हुई दिखाई पड़ रही है, मतलब बारिश की जो डायरेक्शन है रेन की वो तो वर्टिकल थी, लेकिन वो ऐसे कैसे चेंज हो गई। तो उसने सोचना शुरू किया, तब उसने relative velocity जो उसने पढ़ी थी वहाँ पर आया, उसने वहाँ पहुँचा ना, हाँ। तो उसने पहुँचा कि भाई मेरे रिस्पेक्ट में बारिश की डायरेक्शन ये वाली थी, कौन सी थी, मुझे बारिश इधर से आती हुई दिखा रही थी, दिखाई पड़ रही थी, मतलब जो मैन को, है ना, चंदू को जो दिखाई पड़ रही थी बारिश की डायरेक्शन वो ये वाली थी, ऐसे आ रही थी बारिश। जबकि बारिश एक्चुअल में हो कैसे रही है, बारिश तो ऊपर से आ रही है, वर्टिकल आ रही है सीधी। तो यानी कि और जैसे जैसे चंदू ने दौड़ना तेज़ शुरू किया वैसे वैसे क्या हुआ, उसको ऊपर तक भिगोना शुरू कर दिया बारिश ने, है ना। तो बारिश और तेज़ी से मतलब इस तरह से आती हुई दिखाई पड़ी सामने से।
तो यानी कि जो चंदू की जो वेलोसिटी है उसको समझ में आया कि चंदू की जो उसकी जो वेलोसिटी है, मतलब उसकी जो स्पीड जितनी बढ़ेगी बारिश की डायरेक्शन उतनी चेंज होती जाएगी, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट है बेटा। तो relative velocity को उसको कॉन्सेप्ट समझ में आया जो क्लास में हमने पढ़ा था। तो क्या समझ में आया कि भाई हम इसकी मान लेते हैं वेलोसिटी क्या है आपकी, बारिश की वेलोसिटी we, जो वी है इसकी वी आर है बेटा, रेन की वेलोसिटी है ना, रेन आपके कैसे है, वी आर है, ये मान लिया हमने, ये वी आर है। अब इसमें चंदू ने देखा कि भाई मेरी जो वेलोसिटी है, यानी कि मेरी वी आर रेन की जो वेलोसिटी है मुझे तो इस साइड में दिखाई पड़ती है, तो कैसे निकालेंगे हम उसको relative velocity ने मेरे रिस्पेक्ट में रेन की वेलोसिटी कैसे, ये वी आर एम क्या होगी, velocity of rain with respect to man, यानी velocity of rain with respect to Chandu, है ना। तो क्या बताया था सर ने, बताया था कि भाई वेलोसिटी ऑफ ए की वेलोसिटी माइनस बी की वेलोसिटी है ना। तो ए कौन है यहाँ पर, ए तो है रेन, और बी कौन सा है, बी कौन है भाई चंदू, क्योंकि चंदू को दिखाई पड़ रही है ना रेन तो, है ना, चंदू के रिस्पेक्ट में रेन की वेलोसिटी अब माँ वो डायरेक्शन चेक कर रहे हैं, राइट। तो यानी कि V R minus V M, clear है बेटा। तो चंदू ने देखा कि भाई हाँ वी आर की तो उसने कुछ समझने की कोशिश की, तो उसको समझ में आया कि भाई वी आर की डायरेक्शन से वर्टिकल थी, है ना, रेन की डायरेक्शन तो वर्टिकल थी, ऐसे आ रही थी, राइट। तो अब क्या हुआ, बोला कि मेरी डायरेक्शन, मेरी जो डायरेक्शन थी वो ये थी, और मुझे क्या करना है कि वर्टिकल डायरेक्शन है, वेक्टर ऐड करना है, वेक्टर से हम करें बेटा, वेक्टर की हेल्प से हम सोल्व करेंगे क्योंकि टू डी की प्रॉब्लम हो गई। तो ये माइनस वी एम करना है, तो माइनस वी एम कैसे, मेरी डायरेक्शन ये थी तो आपका वी एम हो गया। अब उसको समझ में आया कि रेन की जो डायरेक्शन मुझे दिखाई पड़ रही थी वो इनका रिजल्टेंट होगा, तो वो उसको ये डायरेक्शन दिखाई पड़ रही थी बेटा। अब चंदू को क्लियर हो गया कि भाई हाँ ये मुझे बिल्कुल रेन की जो डायरेक्शन है वो ये दिखाई पड़ रही है। तो ये समझ में आया बेटा क्या किया हमने, ये माइनस वी एम है। क्लियर हुआ कि इसका मतलब क्या हो गया कि वर्टिकल डायरेक्शन में रेन आती है, अगर मैन की वेलोसिटी बढ़ती है, है ना, तो क्या होगा कि आपको जो रेन की डायरेक्शन है वो कैसे पड़ेगी, रेन को कैसे दिखाई पड़ेगी मैन को, मैन को इंक्लाइंड आती हुई दिखाई पड़ेगी, राइट। ये वाली है, मतलब कुछ एंगल पे दिखाई पड़ेगी वर्टिकल से, है ना। मान लेते हैं ये थीटा है, क्या है, थीटा है, ठीक है। तो अब इसमें हम ये हमारा क्या बन गया, ये ट्रायंगल बन गया बेटा। हम इसको एनालाइज कर सकते हैं, तो हम कह सकते हैं कि tan theta is equal to क्या हो गई, ये हाई परपेंडिकुलर बाई बेस, यानी वी एम बाई आपका वी आर.
ठीक है, तो यहाँ से थीटा निकाल सकते हैं हम, यानी कि रेन की जो डायरेक्शन निकाल सकते हैं। क्लियर है? और आपके वी आर एम क्या होगी बेटा, वी आर एम बताओ, ग्रीन के पेन से कर रहे हैं हम। देखो हमने क्या किया है, इसमें ध्यान रखना थोड़ा सा, हम जो कलर कॉम्बिनेशन कैसे यूज कर रहे हैं हम, रेन को हम ये वाले कलर से ले रहे हैं, है ना, जो ब्लू है। आपके मैन को जो हम येलो कलर से ले रहे हैं, और जो रेन की वेलोसिटी है किसके, मैन के रिस्पेक्ट में बेटा, वो हम ग्रीन कलर से ले रहे हैं, राइट। तो ये आपकी हो गई वी आर एम। अगर इस ट्रायंगल से हम देखें तो वी आर एम आपकी आ गई क्या, square root of V R square plus V M square. बेटा ये सिंपल सा दूसरा फॉर्मूला हो गया आपका, ये आपकी डायरेक्शन आ गई और ये रेन की वेलोसिटी आ गई, मैग्नीट्यूड आ गया। क्लियर है? अब चंदू ने थोड़ा सा और सोचा इसके बारे में कि यार ये तो जो डायरेक्शन बदलती है रेन के ना, वो कैसे बदलती है, ये तो मतलब कि मेरी जो स्पीड मैंने बढ़ाई तो इस डायरेक्शन मुझे रेन और थोड़ा ऐसे दिखाई पड़ी है ना, अगर स्पीड कम कर ली तो रेन मुझे इस तरह से मतलब इंक्लिनेशन जो है उसका वो कम हो गया। समझ आ रही बात? हाँ, तो चंदू को अब समझ में आई, स्टोरी थोड़ी समझ में आने लगी उसको, मतलब रेन की जो डायरेक्शन है वो किस पर डिपेंड कर रही है, वो मैन की वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है ना, मैन की वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है। तो बेटा अब चंदू ने अपने दोस्त को ध्यान आया कि हाँ यार चलो मैजिक करते हैं। क्या करते हैं, मैजिक करते हैं। किसके साथ में प्रैक्टिस करें, ऑब्वियसली उसके दोस्त को बुलाया उसने, किसको, भोलू को बुलाया। तो बेटा भोलू को जब बुलाया तो उसने कहा कि चलो भोलू एक काम करते हैं, अपनी बाइक निकालो और बाइक पे हम थोड़ा, बारिश आ रही थी तो बाइक पे घूमने चले छाता पकड़ के। अब उसने क्या कहा कि भाई वह कैसे आ रही है रेन, रेन आ रही है आपकी वर्टिकल ऊपर से आ रही है। तो उसने कहा कि देखो यहाँ पे हम वर्टिकल है, देखो तो अब इस रेन को मैं क्या करूँगा, इस रेन को मैं डायरेक्शन चेंज करूँगा, देखो है ना, कैसे डायरेक्शन चेंज करूँगा। तो बोले कि अच्छा ठीक है। तभी क्या हुआ, हवा विंड ने अपना कमाल दिखाना शुरू किया और ये विंड ऐसे ब्लो करने लग गई बेटा इस डायरेक्शन पर। विंड की डायरेक्शन वो तो हम किससे ले रहे थे, येलो से ले रहे थे बेटा। चलो तो ये विंड की डायरेक्शन आ गई बेटा, ठीक है, विंड की डायरेक्शन शुरू हो गई ये वाली। अब क्या हुआ, तो रेन की डायरेक्शन कैसी हो जाएगी अब, जैसे विंड चलने लगी रेन की डायरेक्शन आपकी वर्टिकल थी, सॉरी ये वर्टिक पहले वर्टिकल थी, वर्टिकल थी ना, हाँ ये थी, अब कैसी हो गई, अब ये वाली हो गई जैसे ही विंड चलना शुरू हुई, ठीक है। तो अब देखो इनिशियली क्या हो रहा है बेटा, इनिशियली ये हो रहा है कि आपके उन्होंने, हाँ ये आपकी रेन की डायरेक्शन ले ली उसने, ठीक है। अब चंदू ने कहा कि भाई एक काम करते हैं, चलो थोड़ी स्पीड बढ़ाओ, क्या करो, बाइक की स्पीड बढ़ाओ। तो बाइक की स्पीड बढ़ाई उसने, तो क्या हुआ बेटा, रेन जो ऐसे आ रही थी वो उसको वर्टिकल दिखाई पड़ने लग गई। हाँ देखो मैजिक देखो, अभी रेन को वर्टिकल करता हूँ मैं ना, ऐसे आ रही है ना, पीछे से आ रही है, ऐसे पीछे से आ रही है। तो बोला कि बाइक की स्पीड बढ़ाओ, उसने देखा कि रेन वर्टिकल आने शुरू हो गई, है ना। ये कैसे हुआ? अब बोला कि स्पीड और बढ़ाओ, तो रेन पता चला कि पीछे से आ रही थी जो रेन, वो कहाँ से आने लग गई, वो सामने से आते हुए दिखाने लग गई। अब भोलू परेशान हो गया कि ये क्या हो रहा है, डायरेक्शन कैसे चेंज हो रही है रेन की। उसने सोचा कि शायद रेन इधर से आने लग गई है, तो उसने क्या काम किया, उसने बाइक को ब्रेक लगाया। ब्रेक लगाया तो देखा कि वर्टिकल ही आ रही रेन तो। हाँ ये तो कुछ पहेली हो गई ना। तो अब उसने चंदू को पूछा कि भाई ये क्या सीन है, तो चंदू ने उसको समझाया। कैसे समझाया, देखो रेन के डायरेक्शन ये है और जो relative velocity काम करती है तो जितनी मैन की जो वेलोसिटी होगी वो आपकी माइनस वी एम आएगी। उसने वो इक्वेशन समझाई अपनी पहले वाली, V R M equal to V R minus V M, right. तो ये हो आपकी, आपकी हो गई, ये वी आर थी इनिशियल, ये आपकी वी एम हो गई, और ये जो रेन की डायरेक्शन आई कब से, कौन सी, इनका रिजल्टेंट, तो ये रिजल्टेंट ऐसे आ गया बेटा। यानी जब वी एम उसने कुछ जीरो से, जब जीरो थी तो, तो ऐसे थी, तो छाता कैसे पकड़ा था उन्होंने, छाता ऐसे पकड़ा था। चलो उसको बना लेते हैं। जब जीरो थी तो रेन की वेलोसिटी डायरेक्शन ये थी, तो छाता कैसे पकड़ा बेटा, अम्ब्रेला कैसे पकड़ा उन्होंने, अम्ब्रेला आपका इस डायरेक्शन में पकड़ा, ये डायरेक्शन में पकड़ा, है ना। अब ये कहाँ पर, अ, नहीं, ये जो हाँ वर्टिकल थी और रेन जब विंड चली तो बेटा ये वाली डायरेक्शन थी। तो इनिशियली वो कैसे पकड़ रहे थे छाता, कैसे अम्ब्रेला कैसे पकड़ा उन्होंने, इस तरीके से पकड़ा, राइट। अब क्या हुआ, जब चलना शुरू किया उन्होंने जैसे ही, तो क्या हुआ, डायरेक्शन कैसे चेंज हो गई उसकी, ये वाली चेंज हो गई बेटा। अब किसकी डायरेक्शन, आपके अम्ब्रेला की डायरेक्शन ये वाली होगी, है ना। अब उनको, क्योंकि रेन कैसे दिखाई पड़ रही है अब उनको, रेन तो उनको वर्टिकल दिखाई पड़ रही है, यहाँ पर देखो ये वाली, तो उनको ऐसे दिखाई पड़ी। अब जैसे स्पीड और बढ़ी, क्या होगा, अगर वी एम बढ़ जाए हमारा, क्या हो जाए, वी एम और इंक्रीज हो जाए तो क्या होगा, देखो यहाँ पर ये मान लो वी एम और इंक्रीज कर दिया हमने, तो डायरेक्शन अब क्या होगा, रिजल्टेंट डायरेक्शन क्या होगी बेटा, वी आर तो उतनी स्पीड से रहेगी, वी आर की तो डायरेक्शन सेम है ना, क्योंकि वो तो हवा चल रही है, उस वो इस डायरेक्शन में आ रही है, रेन इस डायरेक्शन में आ रही है, लेकिन रिजल्टेंट जो है वो चेंज हो जाएगा, है ना। रिजल्टेंट अब क्या हो गया, ये हो गया बेटा, यानी कि नया जो मान लेते हैं ये वी डैश आर एम है, ये आपकी ये डायरेक्शन हो गई, यानी जितना वी बढ़ गया बढ़ गया वैसे ही पहले देखो वी जब नहीं था कुछ भी, जीरो था, तो ये डायरेक्शन थी रेन की, राइट। उसके बाद में जैसे वी इतना हो गया, ये वाला हो गया वी की वैल्यू, तो आपकी रेन की डायरेक्शन रिजल्टेंट आपकी ग्रीन वाली देखो रिजल्टेंट आ रही ये आ रही है। और जैसे ही वी और इंक्रीज हुआ बेटा, मतलब भोलो चंदू ने क्या किया, स्पीड और बढ़ाई बाइक की, तो रेन सामने से आने दिखाने शुरू हो गई। कैसे, क्यों, वो इसकी वजह से ये डायरेक्शन आ गई बेटा ना, रिजल्टेंट ये डायरेक्शन आ गई। तो ये समझ में आ रहा है आपको? तो चंदू का मैजिक समझ में आया कि कैसे उसने रेन की जो डायरेक्शन थी वो उसके पीछे से जो आ रही थी, रेन ऐसे आ रही थी और ऐसे छाता लेके खड़े थे, तो बाइक पे जैसे स्पीड बढ़ाई तो पहले वर्टिकल हुई है ना, उनको छाता ऐसे पकड़ना पड़ा, उसके बाद में फिर और स्पीड बढ़ाई तो छाते रेन कैसे आनी शुरू हुई, रेन ऐसा लग रहा है कि सामने सामने, तो छाते को डायरेक्शन ये चेंज कर दी बेटा। तो ये मैजिक नहीं है, ये किसका कमाल है, ये relative velocity का कमाल है। तो बेटा अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया कि किस तरह से relative velocity निकलती है ना, हम देखो वापस हम एक्सप्लेन कर लेते हैं। हम जो ये वाला कलर है वी आर आपके रेन की वेलोसिटी है, है ना, रेन की वेलोसिटी ऐसे है, ये ये ऐसे भी हो सकती है भाई, विंड आपकी इस डायरेक्शन से ब्लो हो सकती है, तो उस केस में भी फिर आपका बन जाएगा ये वाला डायग्राम, कौन सा वेलोसिटी डायग्राम आपका, ठीक है। मैन की हम अपोजिट उसमें माइनस कर देंगे, तो वेक्टर में माइनस करने के लिए क्या होता है भाई, इसको अगर ये मैन की डायरेक्शन है कौन सी, ये वाली ली थी हमने, ये वाली ना, ये विंड की डायरेक्शन ली थी, ओके कोई बात नहीं, वापस कर लेते हैं। ये आपकी मैन की डायरेक्शन ये है, तो हम इसमें ऐड करेंगे तो वो माइनस ये वी एम है मान लो, राइट, तो ये माइनस वी एम ऐसे हो जाएगा इस डायरेक्शन में, तो हमने इसके हेड पे इसकी टेल कर देंगे और ये आपका रिजल्टेंट आ जाएगा बेटा। सिंपल वेक्टर हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। इतना सा ही पूछता है बेटा, और कुछ नहीं पूछेगा, यही कॉन्सेप्ट है, केवल यही कॉन्सेप्ट है, कोई कन्फ्यूजन नहीं है, कुछ नहीं है। अगर ये आपको समझ में आ गया है तो फिर आपको ये क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे बेटा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके देखो अभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हमें थोड़ा और समझ में आएगा। A man is walking on a level road at a speed of three kilometre per hour. Rain drops fall vertically with a speed of four kilometre per hour. क्या कह रहे हैं आपकी किसकी दे ये मैन की स्पीड दी है ना ये, यानी कि वी एम हमें दे दिया, वी एम कितना दे दिया, थ्री किलोमीटर पर आवर दे दिया बेटा, ठीक है। Rain rain drops fall vertically with speed of four kilometre per hour. तो रेन ड्रॉप की क्या दे दी हमने, स्पीड रेन ड्रॉप की दे दी, और इसकी डायरेक्शन क्या दी है, देखो इसकी डायरेक्शन हमें नहीं बताई है, तो वो ऐसे भी हो सकती है और ये ऐसे भी हो सकती है, राइट। आपके रेन ड्रॉप की जो वी आर की डायरेक्शन दी है वो क्या दी है, वी आर कितना दिया है आपका फोर किलोमीटर पर आवर दिया है, राइट। कैसा? Vertical downward, vertical downward direction में, राइट। तो फटाफट बेटा वेलोसिटी डायग्राम ड्रॉ करो। क्या पूछा? Find the velocity of rain drop with respect to man, यानी वी आर एम पूछा इसने। तो चलो वेलोसिटी डायरेक्शन डायग्राम ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर इधर करते हैं। तो ये हमने वर्टिकल ले ली, किसकी डायरेक्शन ले ली ये हमने, ये वी आर ले लिया बेटा। माइनस क्या करेंगे हम, वी एम करेंगे, है ना। क्या करेंगे, वी एम माइनस करेंगे। माइनस करने का मतलब अगर मान लो हम मान लेते हैं ये डायरेक्शन है उसकी, तो आपका ये माइनस वी एम हो गया। ये कितना है, ये फोर है आपका, ये कितना है, ये आपका थ्री है। तो बेटा रेन की डायरेक्शन किसके रिस्पेक्ट में, मैन के रिस्पेक्ट में क्या हो गई, इनका रिजल्टेंट, ये रिजल्टेंट आ गया, ये आपका वी आर एम हो गया। ये हमारा क्या बन गया, ये ट्रायंगल बन गया, कौन सा भाई, वेलोसिटी डायग्राम का ट्रायंगल बन गया बेटा, ठीक है। तो find the velocity of rain drop, तो देखो ये ट्रायंगल बन गया, ये आपका कितना है, देखो अब वैल्यू देखो फटाफट, वी आर कितना है, ये फोर है, ये कितना है वी एम आपका थ्री है, तो ऑब्वियसली ये कितना, ये कौन सा होगा, थ्री फोर फाइव। बेटा बेसिक ट्रायंगल है ना, हाँ। एंगल पूछ लिया उसने, यानी कि वी आर एम आपका क्या आ गया, वी आर एम आपका आ गया फाइव किलोमीटर पर आवर, सिंपल है बिल्कुल। ये एंगल पूछ लिया उसने थीटा, क्योंकि वेलोसिटी पूछी उसने, अगर केवल स्पीड पूछी होती तो हम ये लिख देते हैं, वेलोसिटी पूछी उसने तो आपका थीटा भी निकालना पड़ेगा। थीटा बेटा सिंपल आपका स्टैंडर्ड ट्रायंगल ही है ना, हमें आइडिया है ना इसके बारे में। तो आपका जो स्मॉलर साइड है उसका सामने जो एंगल होगा वो थीटा छोटा होगा, और जो बड़ी साइड है उसके सामने एंगल जो होगा वो थीटा बड़ा होगा, एंगल बड़ा होगा। तो ये स्मॉलर, ये थ्री वाली साइड है, इसके सामने में है थीटा, वर्टिकल से एंगल जो बना रही है डायरेक्शन, तो ये कितना हो गया बेटा, ये थर्टी सेवन होगा, ये फिफ्टी थ्री होगा, है ना, ध्यान है ना। हाँ ट्रायंगल का ये ध्यान है बिल्कुल, हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था बेटा, स्टैंडर्ड ट्रायंगल है ये। तो ये तो आपको कौन, ये ध्यान भी होना चाहिए, थ्री फोर फाइव आ रहा है आपका, तो मतलब राइट एंगल ट्रायंगल में तो आपका जो थ्री है एक साइड, एक फोर है, तो ऑब्वियसली हाइपोटेन्यूज फाइव हो जाएगा ना, three square plus three square plus four square यानी का स्क्वायर रूट यानी फाइव। और जो थीटा आएगा बेटा, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ये ध्यान रखना आपको, ये आपका टेन थीटा से निकाल सकते हो, तो थीटा आपका क्या होगा, ये वाला थीटा थर्टी सेवन आएगा। तो वर्टिकल से डायरेक्शन तो क्या हो गई उसके बेटा, थर्टी सेवन हो गई वर्टिकल से एंगल, और आपका क्या जो स्पीड है, मैग्नीट्यूड है, वो आपका फाइव किलोमीटर पर आवर हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम चलते हैं। A man running on a horizontal road at eight kilometre per hour finds the rain falling vertically. He increases his speed to 12 kilometer per hour and finds that drops makes an angle of 30 degree with vertical. Find the speed and direction of the rain with respect to the road. क्या कहा है इसने? मैन रनिंग ऑन हॉरिजॉन्टल, ये मैन की स्पीड दे दी बेटा, मैन की स्पीड क्या दी उसने, एट किलोमीटर पर आवर।
अब क्या हो रहा है, और रेन कैसे फॉल कर रही है? रेन आपकी वर्टिकल फॉल कर रही है। कब कब मिलता है उसको? जब 8 किलोमीटर पर आवर जब उसकी स्पीड है तो रेन आपकी वर्टिकल फॉल कर रही है। और फिर उसने स्पीड बढ़ा दी बेटा, तो आपकी स्पीड बढ़ाने पर क्या हुआ, स्पीड कितनी कर दी उसने, उसने 12 किलोमीटर पर आवर कर दी। And find the drops makes an angle of 30 degree, 30 degree कर रही है, है ना। कब? जब स्पीड आपकी कितनी हो गई, 12 किलोमीटर पर आवर हो गई। तो बेटा सिंपल है आपका, ड्रॉ कर सकते हैं बिल्कुल सर। तो कैसे है बताओ मुझे। अगर मान लो मैन इस साइड में जा रहा है, ये साइड है मैन के जाने की, और रेन ड्रॉप जो है कैसे बोल रहा है कि जब रनिंग में है, ध्यान रखना यहाँ पर जब मैन की वेलोसिटी कुछ भी नहीं जीरो है तो उस टाइम की नहीं दी कि वह रेन फॉलिंग वर्टिकली। ये कब दे रहा है, जब 8 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे जब मैन क्या कर रहा है, रन कर रहा है, तो उस टाइम पर इसकी वेलोसिटी दी है, मतलब डायरेक्शन दी है कि वर्टिकल फॉल कर रही है ना। यानी कि जो रेन, यानी हमें ये वाली क्या दी हुई है, ये वी आर एम है बेटा, ये जो डायरेक्शन है ना ये आपकी वी आर एम, ये इस तरह से है, ये आपकी V R M, right, V R M है ये। और मैन की स्पीड कितनी है, मैन की स्पीड आपकी 8 किलोमीटर है, तो ऐसे जो होगी है ना मैन की स्पीड, क्योंकि ये माइनस है। तो हम डायग्राम ध्यान करो, ये आपकी ऐसे होगी, ठीक है। और रेन की, रेन की स्पीड क्या होगी उस केस में, फिर बताओ रेन की डायरेक्शन क्या होगी बेटा, एक्चुअल जो हॉरिजॉन्टल से दिखाई पड़ रही है, यानी कि ये वाली आएगी, यानी कि वी, ये वी आर है, ये आपका वी एम है, ये माइनस वी एम, और ये आपका क्या है, वी आर एम, राइट। समझ में आ रहा है कब की है फॉलिंग वर्टिकली, जब कब कहता है, जब ये इस स्पीड से जा रहा है बेटा। तो ये दे दिया आपका वी एम आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है, ये है आपका 8, यानी वी एम की ये वाली वैल्यू है आपकी एट, एट किलोमीटर पर आवर। अब क्या हुआ, अब कह रहा है कि and find the drop speed increase की इसने कितनी 12 तक कर ली, तो इसने स्पीड को आपको यहाँ तक कर लिया बेटा, ये समझो 12 हो गया, यहाँ पर ज़्यादा हो गया ना, थोड़ा सा कम कर लेते हैं इसको, यहाँ तक 12 हो गया बेटा। तो ये जो हो गया आपका यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक का आपका स्पीड को शो कर रहा है ना ऐसे, तो ये आपका वी एम डैश मान लो, ये आपका आ गया ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। तो ये कितना बच गया बेटा, ये छोटा सा, ये फोर हो गया ना, हाँ चलो ये भी काम आ जाएगा। और ये मान लेते हैं इसके रिजल्टेंट स्पीड, क्योंकि ये तो चेंज होगी नहीं भाई, वी आर तो क्या है, वी आर तो आपकी रेन की डायरेक्शन है ना, रेन की डायरेक्शन, वी आर की डायरेक्शन ये वाली है, तो ये तो चेंज होने वाली नहीं है बेटा। किस पे डिपेंड कर रही है, जो हमें दिखाई पड़ रही है, यानी चंदू को जो दिखाई पड़ रही है वो किस पे डिपेंड कर रही है, चंदू की वेलोसिटी पे डिपेंड कर रही है। तो चंदू जब दौड़ नहीं रहा था तो, तो वो ये डायरेक्शन में था, तो छाता कैसे पकड़ता है, ऐसे पकड़ता है बेटा। अब जब रनिंग कर रन कर रहा है तो उसको कहाँ पर दिखाई पड़ रही है अब रेन, रेन उसको पीछे हो जाती है ना, हाँ, तो अब कैसे दिखाई पड़ रही है रेन, उसको वर्टिकल दिखाई पड़ रही है बेटा। और जैसे ही ये क्या करेगा और स्पीड बढ़ाएगा तो आपको रेन कैसे दिखाई पड़ेगी, सामने से, मैजिक वाला केस है ना, हाँ ये बिल्कुल मैजिक वाला केस है जो उसने मैंने चंदू ने भोलू को मैजिक दिखाया था, ठीक है। हाँ तो ये बेटा आपका क्या आ गई, नई वी आर एम आ गई, वी आर एम डैश मान लेते हैं इसको, राइट। तो ये आपका ट्रायंगल बन गया। अच्छा ये क्या कह रहा है, मान लेते हैं कि ये जो एंगल है इनिशियली उस टाइम पे ये थीटा था, कुछ भी मान लो, इसकी ज़रूरत भी नहीं है वैसे, पर शायद हाँ देख लेते हैं। और ये कितना बता रहा है, आप कितना बन रहा है एंगल, एंगल आपका बना रहा है कितना, थर्टी डिग्री, कितना बना रहा है ये वर्टिकल से थर्टी डिग्री बता रहा ना, angle makes an angle thirty degree with the vertical, right. तो ये ट्रायंगल बन गए बेटा आपके। तो अब हम इसमें निकाल सकते हैं कैसे, देखो हमें ये दिए, ये मिल गया हमारे पास में कितना है, ये फोर है, और ये हमारे पास में पूछा क्या है उसने, find the speed of the speed and direction of the rain with respect to ground, यानी कि ये वाली वी आर पूछी उसने, वी आर पूछी बेटा, ठीक है। हाँ तो ओके, तो कैसे करेंगे, देखो हमारे पास में ये वाला एंगल दिया हुआ है, तो हम ये निकाल सकते हैं इस ट्रायंगल से, कौन से ट्रायंगल से, ये ये ट्रायंगल से, है ना। तो यानी tan thirty, tan tan thirty degree is equal to ये साइड इस ट्रायंगल की वो कितनी है बेटे, टोटल ट्वेल्व है, ये एट है, तो ये कितनी बच गई फोर, तो ये आपकी फोर अपॉन बेस यानी कि आपका वी आर एम, राइट। तो वी आर एम का आपका क्या आ गया, V R M is equal to four upon tan thirty, और टेन थर्टी कितना होता है, टेन थर्टी कितना है बेटा, बिल्कुल सही बात है, वन बाई रूट थ्री। तो वी आर एम आपका आ गया फोर रूट थ्री, ठीक है। तो अब ये वाले ट्रायंगल ले लो, ये ट्रायंगल, क्या निकालना है, क्यों लेनी है हमें ट्रायंगल, क्योंकि हमें वी आर निकालना है बेटा। तो वी आर कैसे निकाल लेंगे हमारे पास में, देखो हमारे पास में क्या क्या आ गया, चलो चेंज करते हैं इसको, कलर को चेंज करते हैं। इस वाले ट्रायंगल में ये देखो, ये वाले ट्रायंगल में ये वी आर एम हमारे पास में है, हमारे पास ये साइड भी है और इसकी ये साइड भी है। वी आर एम आ गया ना हमारे पास में, हाँ कितना फोर रूट थ्री, और ये साइड भी हमारे पास में है। तो अब क्या आएगा, देखो वी आर निकाल सकते हैं हम, राइट एंगल ट्रायंगल है, बिल्कुल बिल्कुल सर। वी आर क्या आएगा, V R is equal to square root of V R क्या है, हाइपोटेनियस है, ये आपका परपेंडिकुलर का ट्रायंगल ट्रायंगल में है ना, ये परपेंडिकुलर मान सकते, कोई उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये बेस हो गया बेटा। तो इसका स्क्वायर ये कितना है, एट है, तो एट का स्क्वायर प्लस ये कितना है, फोर रूट थ्री है, तो फोर रूट थ्री का स्क्वायर कितना आया, फोर रूट थ्री का स्क्वायर हो गया। तो ये आपका हो गया बेटा सिक्सटी फोर, ये आपका फोर्टी एट, तो ये फोर, हाँ फोर रूट कितना बच गया, इधर से फोर इधर से थ्री सेवन, तो ये आपकी आ गई वी आर. तो वी आर कितना, वी आर कितना आया बेटा, वी आर आपका आ गया four root seven kilometre per hour. Clear है, मैजिक वाला केस है बेटा, है ना। हाँ, पर डायरेक्शन और चाहिए हमें, थीटा और चाहिए, तो थीटा कैसे आएगा, बिल्कुल सिंपल है sir, theta is equal to tan ले लो, tan inverse, tan inverse tan, यानी tan theta is equal to perpendicular by आपका क्या बेस, परपेंडिकुलर कितना है एट, बेस कितना है आपका फोर रूट थ्री, यानी थीटा इज इक्वल टू आपका tan inverse two by two by root three, ये आपका थीटा आ गया बेटा, और ये वी आर आ गया आपका, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा मुश्किल लगता है क्वेश्चन, लेकिन क्वेश्चन की अगर आप भाषा समझ लेते हैं तो उसके बाद में आपके लिए क्वेश्चन आसान बन जाता है बेटा। कॉन्सेप्ट तो आपको पहले क्लियर हो चुका कि रेन की डायरेक्शन कैसे वेरी करती है बेटा, वही कोई कॉन्सेप्ट है बस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। A man standing on road has to hold his umbrella at 30 degree with the vertical to keep the rain away. He throws the umbrella and start running at 10 kilometer per hour. He finds the raindrops are hitting his head vertically. Find the speed of the raindrop with respect to. Speed of the raindrop पूछी है, यानी कि क्या पूछा है बेटा, वी आर पूछा है, है ना, क्या पूछा है, वी आर पूछा है, राइट।
तो ये वी आर इसने पूछा है बेटा, और ये कह रहा है कि अम्ब्रेला को कितना पकड़ना पड़ता है, पहले थर्टी डिग्री पर पकड़ना पड़ता है, है ना। तो या तो ऐसे पकड़ेगा या फिर ऐसे पकड़ेगा, हमें नहीं पता भाई अभी। लेकिन फिर क्या किया उसने, उसने रनिंग स्टार्ट कर दी और रेन आपको कैसे मिल रही है, वर्टिकल मिल रही है, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमने देखा ना मैजिक वाला जो चंदू और भोलू का जो केस था मैजिक वाला, कि जब रेन ऐसे आ रही थी, कहाँ से, पीछे से आ रही थी, और जैसे उन्होंने दौड़ना शुरू किया तो आपको पहले तो दौड़े तो उन्होंने रनिंग स्टार्ट, बाइक जो की वेलोसिटी बढ़ानी शुरू की, तो पहले तो आपको कैसे मिला ये, ये आपका इस तरह से हुआ। तो रेन कैसे मिलने लगी उसको, उनको रेन मिली वर्टिकल, ध्यान है ना, कैसे, ये ऐसे वर्टिकल मिली बेटा रेन। तो यही केस है, है ना। तो रेन आपकी कैसे आ रही है, थर्टी डिग्री पर आ रही है। उसके बाद में जैसे ही किया तो ये माइनस वी एम आ गया, ये आपका वी आर हो गया, ये आपका वी आर हो गया, ये माइनस वी एम हो गया, और ये आपका वी आर एम हो गया बेटा, V R M, right. Clear है केस? हाँ, ये माइनस वी एम और ये आपका वी आर. तो ये हमारा डायग्राम तैयार हो गया, ठीक है। Find the speed of V R. अब देखो क्या क्या दिया हुआ हमें, ये हमें दिया है थर्टी डिग्री और वी एम दिया है हमें कितना, टेन किलोमीटर पर आवर। तो बेटा हो गया हमारा question solve, ten kilometre per hour दिया है, राइट। क्वेश्चन सोल्व हो गया ना। हाँ बिल्कुल सर, ट्रायंगल में ये चीज़ आ गई हमारे पास में। तो वी आर हमें पूछा है, तो वी आर निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे वी आर, कैसे कैलकुलेट करेंगे बेटा? तो सर ये वाला ट्रायंगल ले लिया हमने, तो tan theta is equal to tan thirty degree is equal to क्या है आपका, पर यहाँ पे तो हमें वी आर चाहिए, तो बेटा कोई दिक्कत नहीं है, साइन ले लेते हैं हम। तो sine thirty is equal to आपका क्या हो गया, ये परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनियस, यानी कि V M by V R, that is ten by आपका वी आर, और आपका वी आर कितना हो गया, साइन थर्टी कितना होता है आपका, हाफ होता है बेटा। तो वी आर आपका हो गया ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। तो वी आर क्या है, velocity of rain with respect to ground, है ना। वी आर यही है ना बेटा, हाँ, विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। तो आपका जो ए है आपका विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो आपकी वी आर आ गई, ये आपकी ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर आ गई, ठीक है। दूसरा उसने कहा कि with the with respect to moving man, यानी कि वी आर एम पूछा है इसने दूसरा।
दूसरा वाला केस कौन सा पूछा है, वी आर एम पूछा है बेटा उसने। तो वी आर एम कैसे निकालेंगे, सिंपल सर ये ट्रायंगल से निकाल देंगे। हमारे पास में दोनों आगे, हमारे पास में बेस भी है, हाइपोटेनियस भी है, तो हाइपोटेनियस यानी कि वी आर एम आपका क्या आएगा, V R M equal to hypotenuse का स्क्वायर, वी आर का स्क्वायर माइनस वी एम का स्क्वायर बेटा। वी आर क्या है, ट्वेंटी है, यानी आपका फोर हंड्रेड माइनस वी एम कितना है, टेन है, यानी हंड्रेड, तो थ्री हंड्रेड रूट थ्री हंड्रेड यानी टेन रूट थ्री, ये आपका वी आर एम आ गया बेटा। स्पीड पूछा है ना, तो डायरेक्शन निकालने की जरूरत नहीं है हमें, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये देखो आपका jee मेन ट्वेंटी ट्वेंटी का है, वो अभी तक जो हमने क्वेश्चन किया वो कौन से है, वो एच सी और मा के थे, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन थे बेटा, इसलिए मैंने लिए थे कि हाँ उनसे हमें समझ का लेवल और बढ़ेगा। When a car sit at rest, it drives, driver sees raindrops falling on it vertically. यानी कार के जो वी आर क्या है, वी आर का मतलब ये हो गया कि जो उसकी डायरेक्शन है वो कौन सी है, वर्टिकल है, यानी कि रेन कैसे आ रही है, रेन ऐसे आ रही है बेटा, है ना। When driving the car with speed v, he sees that raindrops are coming at an angle 60 degree. यानी कि जब v उसने किया तो माइनस क्या करेंगे हम, माइनस वी कर देंगे इसमें, ये माइनस वी कर दिया हमने 60 डिग्री फ्रॉम द हॉरिजॉन्टल। कैसे कर रही है, हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री बना रही है ना, यानी कि वी आर एम की जो डायरेक्शन बता दी इसने बेटा, हाँ ये, ये आपकी वी आर एम हो गई, और ये कितना बता रहा है एंगल, ये आपका 60 डिग्री बता रहा है। कब, जब आपकी वेलोसिटी कितनी है ये कार की, यानी माइनस वी है, और ये वाली कौन सी है, रेन की वेलोसिटी है ये with respect to ground, V R है, ठीक है। तो एक तो ट्रायंगल आपका ये बन गया बेटा। अब क्या कर रहा है, on further increasing the speed of the car to one plus beta V, this angle change to forty five degree. यानी कि अब उसने फर्दर क्या की है, स्पीड इंक्रीज की है। तो चलो दूसरा डायग्राम ड्रॉ करके देख लेते हैं बेटा फटाफट। इंक्रीज करेगा तो क्या करेगा वो, और रेन ऐसे दिखाई पड़ेगी हमें, है ना। हाँ, तो ये माइनस कितनी हो गई, one plus beta V minus का, और ये आपकी वी आर एम मान लेते हैं, डैश लगा देते हैं, ये आपका थीटा टू, थीटा टू कितना आ गया, फोर्टी फाइव डिग्री। अब बेटा वी आर तो चेंज हुआ नहीं ना, कि रेन तो वैसे ही आ रही है जैसे पहले थी, यानी कि वी आर तो आपका सेम रहेगा, ये तो वी आर ही रहेगा, राइट। अब ये दोनों ट्रायंगल बन गए आपका। The value of beta is close to, beta की वैल्यू निकालनी है बेटा, तो इस ट्रायंगल को आप यूज कर सकते हो, यानी कैसे निकाल आपका ये वी आर अपॉन नहीं वी ए वी अपॉन ये मान लो आपका ट्रायंगल हो गया, ये थीटा यानी कि टेन आपका tan sixty degree equal to क्या आएगा, V R upon V, V R upon V. तो टेन सिक्सटी आपका कितना आता है बेटा, टेन सिक्सटी आता है आपका root three, root three is equal to V R upon V, right. एक तो इक्वेशन ये आ गई हमारे पास में। इससे देखो, इससे क्या आ रहा है यहाँ पे tan forty five, tan forty five degree is equal to V R upon one plus beta V, ये कितना आ गया वन टेन फोर्टी फाइव, तो ये आपका V R upon one plus beta V. दोनों इक्वेशन से कंपेयर करें क्या आ गया बेटा, रूट थ्री वी आर से वी आर कैंसिल हो जाएगा, सो ये आ गया आपका root three equal to V R one plus beta V ऊपर चलेगा, वी से वी कैंसिल, तो वन प्लस बीटा, और बीटा आपका कितना आ गया root three minus one, root three कितना था one point seven three minus one, तो पॉइंट सेवन थ्री, डी आंसर आ गया बेटा आपका, राइट। मुश्किल नहीं है ना, बस आपको ये डायग्राम ड्रॉ करना आना चाहिए, बस ध्यान रखना बेटा वी आर की डायरेक्शन चेंज नहीं होती है, डायरेक्शन कौन सी चेंज होती है आपकी, वी आर एम की ही चेंज होती है ना, और हमेशा यहाँ पे वी आर कर दिया तो उसमें माइनस वी लगाते हैं वी आर में। अगर आपका वी आर एम दिया हुआ है वर्टिकल तो उसमें माइनस वी लगेगा, मतलब अगर कैसे कैसे क्या करें सर, मतलब ये आपका वी आर एम दे दिया मान लो वर्टिकल ऐसे, तो वी एम अगर हम इसमें ऐड करेंगे तो वी एम हमारा कैसे ऐड करते हैं हमेशा, हम वी एम इस तरह से ऐड होगा बेटा, ना कि इस साइड में होगा, ये माइनस वी एम हो गया, राइट। और ये आपका क्या हो गया वी आर एम। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा एक्सप्लेन करें पापा बेटा, कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर रहे हैं तो ये देखो, हाँ ये आपकी आ गई वी आर, हमेशा ऐसे ही डायग्राम बनेगा बेटा, ठीक है। हाँ पहले उधर वी आर रहेगा, उसके साथ में वी एम रहेगा और फिर इधर वी आर एम रहेगा, ये ध्यान रखना। Next question, A man is walking due east at the rate of 2 kilometer per hour. The rain appears to him to come down vertically at the rate of 2 kilometer per hour. बेटा तो वी एम दे दिया बेटा उसने, वी एम कितना दिया आपका 2 किलोमीटर पर आवर दिया, और rain appears to him come down vertically है ना, अपीयर्स टू हिम मतलब वी आर एम के डायरेक्शन दे दी इसने, कौन सी दी, यानी वी आर एम कह रहा है ये आपका कैसा है, वर्टिकल है V R M, right. The actual velocity and direction of the rainfall with vertical respectively, क्या दे दिया बेटा, ये लो आपका माइनस वी एम कर दिया हमने, और जो इनका रिजल्टेंट है वो आपका कौन सा आ गया, वो आपका वी आर आ गया, राइट। अब ये आ गया सिंपल सा, the actual velocity and direction of the rainfall with the vertical, यानी कि वी आर पूछा उसने, एक्चुअल वेलोसिटी है ना, तो क्या आएगा, वी आर क्या होगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी V R is equal to V R, V R M, V R M कितना है, टू किलोमीटर पर आवर, यानी टू का square four plus V M, V M कितना है आपका, वो भी टू किलोमीटर है, यानी फोर स्क्वायर रूट कितना आ गया बेटा आपका, two root two kilometre per hour. और क्या पूछा है इसने, डायरेक्शन पूछा है फ्रॉम वर्टिकल, किसकी, वी आर की पूछी है, ये वर्टिकली डायरेक्शन में है वी आर एम, तो, तो ये पूछा है थीटा, दो साइड बराबर है तो सीधा है, थीटा कितना आ गया forty five degree, forty five degree. तो ये आंसर आपके बेटा आपका two root two kilometre per hour at forty five degree, ये आंसर है बेटा, ठीक है। हाँ चलो, तो ये बेटा एक हमने कुछ एग्जाम्पल सोल्व कर लिए, कुछ क्वेश्चन सोल्व कर लिए, कॉन्सेप्ट हमें समझ में आना चाहिए बस सिंपल सा, कितना कि भाई डायरेक्शन जो रेनफॉल की डायरेक्शन है मतलब वो किस तरह से वेरी करती है स्पीड के साथ में, किसकी स्पीड के साथ में, मैन की स्पीड के साथ में, है ना। तो वी आर तो हमेशा कांस्टेंट ही रहेगा बेटा, मैन की स्पीड चेंज करेगी उसकी वजह से क्या होगा, वी आर एम की डायरेक्शन आपकी चेंज हो जाएगी, ठीक है। यही एक कॉन्सेप्ट इतना सा ही है बस, ये समझ गए आप, और उसकी डायरेक्शन कैसे दी हुई है वो समझ में आ गया आपको, तो फिर क्वेश्चन आपके नहीं बचेंगे बेटा, सारे क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएंगे, ठीक है। चलो keep practising, wish you all the best.